दोस्तों आखिर ऐसा क्या हुआ कि दुनिया के सबसे बड़े बैंक्स Credit Suisse, NoMura, JP Morgan, Morgan Stanley, Goldman Sachs ये सब मार्च के important महिने में multi-billion dollar losses में चले गए क्या अभी भी हमारे global financial markets और systems बहुत weak हैं? Bill Huang नाम के एक शक्स ने अपनी firm Arkegos Capital Management से कैसे पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया? आईए देखे के हम आज के इस वीडियो में Arkegos Capital Management एक New York based family office company है जिससे रन करते हैं Bill Huang इनके पास around 10 billion dollar assets थे और इनका primary role था अलग-अलग markets में stocks में invest करना like US market, China market, Korea market, Japan market अब catch ये है कि ये directly stocks में invest नहीं करते थे ये किसी के कंधे पे बंदूक रख के गोली चलाते थे ये banks को बुता था कि आप मेरे बिहाफ पे इन stocks में invest करिए उससे banks को क्या फाइदा होगा? banks के balance sheet में ये assets आ जाएंगे और जो price risk और credit risk है वो transfer हो जाएगी Arkegos Capital Management में और swap agreement में इन्होंने एक चीज़ डिसाइड करी कि मैं आपको एक particular commission दूँगा आपको ये commission fee दूँगा हर महीने और आप इसके बदले मेरे बहाफ पे इन stocks में invest करिए तो इसमें क्या हुआ? इन्होंने थोड़ा सा अपना margin रखा कि हाँ मैं इतना margin रखता हूँ बाकी banks जो है वो इन stocks में invest करेंगे अब असली खेल शुरू होगा जब ये जो stocks हैं जिनकी value पर ये betting करते थे उस betting का position जो है वो reverse होने लगेगा ये सब हम देखेंगे एक simple से example को लेकर step number one जो इसने swap agreement banks के साथ किया था stock में invest करना है बट ये अपना सारा पैसा नहीं लगाना चाहता ये चाहता है कि मैं banks को थोड़ा सा margin रखता हूँ और bank मेरे बिहाफ पे वाया कॉम में invest करते step number two में आप देख सकते हैं कि archigos capital जो की TRS receiver है उसने TRS payer को बोला कि मैं आपको एक commission दूँगा और मैं अपना थोड़ा सा margin money रखता हूँ और आप मेरे बिहाफ पे वाया कॉम में invest करिए और एक trading position लीजे इसके बदले जो risk हैं अंडरलाइं रिस्क जो की credit risk और price risk है वो transfer हो जाती है TRS receiver यानि archigos capital management के उपर in case suppose इस asset ये जो reference asset है इसकी value deteriorate हो जाए तो TRS pair जो की bank है वो margin call लेता है और margin call के थुरू बोलता है TRS receiver को कि आप और margin money रखिए to cover the losses यही चीज यहां गड़बढ हो गई हम देखेंगे कैसे गड़बढ हुआ अब archigos capital management आप जहां से सुनिएगा एक family office company है US markets में एक family office company को disclose नहीं करना पड़ता कि उसने किस stock में उसका कितना concentration है तो इस arrangement से swap arrangement से Bill Hwang ने क्या किया अपना जो concentration है अलग-अलग stock में वो धीरे-धीरे वो बढ़ाता गया जबकि banks और जो brokerage firms है उनको यह पता नहीं चाला कि इस particular family office का एक particular stock में कितना concentration है कुछ लोगों ने तो after this PIS को यह बताया कि यह more than 10% जो है वो concentration था बड़े-बड़े stocks में धीरे-धीरे यह stock concentration यह pile up करता गया और finally जब margin call की बारी आई तो इसने हाथ खड़े कर दिये कि मेरे पास पैसा नहीं है आप मेरे जितने assets हैं वो liquidate करिए problem अभी तक भी कुछ नहीं था problem तब आई जब Viacom CBS के shareholders ने decide कि वो 3 billion dollars जो है वो stocks sell करने वाले हैं so that they can focus more on their streaming business paramount plus अब यहाँ पे क्या हुआ धीरे-धीरे Viacom का stock जो अलड़े काफी overpriced और overvalued था उसका प्राइस थोड़ा दीरे-दीरे नीचे जाने लग्या और Archegos Capital ने bet लगाया था कि इसका प्राइस उपर जाएगा तो trading position जो है वो reverse हो गई तो इस reverse position में banks ने क्या कहा कि अब यह losses cover करने के लिए भया आप अपना margin money लाइए तो margin call इसे कहते हैं कि उसने margin call दिया Archegos Capital को कि आप अपना और margin money रखिए इस loss को cover करने के लिए और यहाँ पे बिल हौंग ने हाथ खड़े कर दिये तो बहला नहीं इससे ज़ादा मैं और margin money या collateral आपके लिए नहीं ला सकता अब भी कोई problem नहीं हुई थी यह अभी भी situation सब ठीक थी हुआ क्या अब यह जो prime brokerage firms है 4-5 इन्होंने Friday fire sale के जस्ट एक दिन पहले यह लोगोंने आपस में meeting करें Goldman Sachs, Morgan Stanley, JP Morgan Nomura Credit Suisse कि इस तरीके से problem हो रही है हमने margin call दिये है Archegos Capital को लेकिन वो margin और collateral दे नहीं पा रहा है तो अब क्या करें तो इन्होंने बोला थीक है इस problem को हम धीरे धीरे sort out करेंगे इसको एक एक करके हम orderly way में इनके assets liquidate करेंगे ताकि किसी एक particular stock पे कोई problem ना है जैसे ही Friday सुबे market open हुआ Goldman Sachs ने सबसे पहले सारे इसके assets बेचना शुरू कर दिया जैसे ही Goldman Sachs ने अपना बेचना शुरू कर दिया block of trade जिसे कहते हैं वो उसने बेचना शुरू कर दिया सबने market में देखा कि वाया कॉम के share price down होने लग गए तो सब को पता चल गया कि यह Archegos Capital के जो assets है वो liquidate कर रहे है तो government को देखते देखते JP Morgan, JP Morgan ने भी अपना शुरू कर दिया Morgan Stanley उसने अपने assets जो है वो liquidate करना शुरू कर दिया अब Credit Suisse और Nomura को यह assets liquidate करते करते थोड़ी तेर हो गए और इसलिए जैसे ही जैसे वो price via com का धीरे नीचे नीचे जाने लग गया लोग अपने अपने assets बेशने लग गए और जितने कम price पे लोगों ने बेचा उतना ही उनको loss निखाना पड़ा तो इसी तरीके से Credit Suisse और Nomura को around 2 billion to 5 billion dollars losses हुए है जो कि अभी भी Friday के बाद Monday, Tuesday और अभी Wednesday को भी काफी news में आ रहा है कि किस तरीके से ये magnitude काफी लंबा हो सकता है News आई तो Twitter पे भी tweets आने शुरू हो गए लोग ये अन्वा लगा रहे हैं कि Arkegos के पास जब 10 billion dollar के assets थे तो उसने 50 billion dollar का leverage कैसे market में इतना accumulate कर लिया अब जब Viacom का share price banks उसके सारे positions liquidate करने लग गए for example उसका जो investment था आपका Baidu में, Tencent में, Discovery में ये सारे stocks जो है वो down होते चले गए और around 30 billion dollars of liquidation happened in Arkegos Capital Management तो Arkegos Capital की तो हालत बहुत खराब है लेकिन उसने किस तरीके से banks की भी हालत खराब की मार्ज कमीने में ये एक सोचने वाली बात है अभी तक मैंने आपको सबसे interesting बात तो बताई ही नहीं है इस Bill Huang नाम के शक्स की history को लेकर भाया ये Tiger Asia Management नाम के एक hedge fund को चलाते थे और 2012 में इनको penalty हुई है insider trading के वज़े से इन्होंने कुछ Chinese bank के stock सी insider trading करी और इसकी वज़े से इनको settlement में 44 million dollar भरने पड़े अब भाय जिस शक्स की ऐसी credit history है और उसको इतने बड़े बड़े global banks के prime brokerage desks क्यों अंदेखा कर गए क्यों उसके बिहाफ में आप इतना ज़्यादा leverage देते रह गए और उसको इतना बड़ा empire खड़ा करने का मौका दे रिया कि आज को जब आपको margin call की बारी आई तो उसने अपने हाथ खड़े कर दिये एक ये learning भी है Indian stock market के लिए चुकि ऐसे unregulated entities जो की disclose नहीं करती है अपने positions उनको monitor करना बहुत ज़रूरी है आज के लिए बस इतना ही उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर सही में पसंद आया तो comment ज़रूर लिखेगा और आपके suggestions भी invited हैं ताकि हम कौन से topics जो हैं future videos में cover करें उसके लिए आप comments box में ज़रूर लिखेगा तil then, have a happy weekend keep watching Key Pointers